Aaj Hum Banyaenge ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम झटपट से बन जाने वाला मेरा सबसे favourite ice cream cake. इस आइसक्रीम केक में ना आपको कोई एक्स्ट्रा केक बनाने का झंझट नहीं है, एकदम झटपट से बनकर तैयार हो जाएगा ये। और इसका जो आइसक्रीम का टेक्सचर है ना वो बहुत ही ज़्यादा यमी और एकदम क्रीमी बनता है। आपको ना अपने बचपन की याद आ जाएगी, कुछ ऐसे फ्लेवर्स हैं इसमें। बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ ये डेढ़ कप यानी कि 375 एम एल दूध। और मैंने यहाँ पर ये फुल फैट उबला हुआ दूध लिया है। तो दूध को उबालने के बाद जो मलाई आ जाती है ना वो भी मैं इसी के साथ इसमें डाल रही हूँ। आप इसमें कच्चा दूध ले सकते हो, बस कोशिश करके फुल फैट लीजिएगा जिससे आपकी आइसक्रीम जो है ना ये ज़्यादा क्रीमी बनेगी। और इसमें से तकरीबन एक चौथाई कप दूध हम एक अलग कटोरी में रख लेंगे, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और इस पैन वाले दूध को थोड़ा सा चला लेंगे ताकि जो मलाई है ये थोड़ी मिक्स हो जाए इसमें। और साथ ही में हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे, तो आधा कप चीनी डाल देंगे हम इसमें। और इसे अब हम थोड़ा मिक्स करेंगे और इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर ना इस दूध को थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे। और इतनी देर में ये जो दूध हमने एक अलग कटोरी में निकाल कर रखा था इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ बड़ा चम्मच custard powder. Vanilla custard powder लिया मैंने यहाँ, आप कोई भी और फ्लेवर का Custard Powder ले सकते हो। तो बस इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स यानी कि कोई गांठें ना रहें। तो इसे मिक्स करने पर अब हमारा ये custard मिक्सचर भी तैयार है। और इसके बाद अब हम चलेंगे दूध की तरफ। तो ये जो दूध हमने गर्म होने के लिए रखा था, आप देख रहे हो कि साइड से इसमें हल्के हल्के से बबल्स आने शुरू हो गए हैं। दूध थोड़ा सा गर्म हो गया है, इसे एक बार चला लेंगे। और इसके बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और इसमें डालेंगे अपना ये custard मिक्सचर। तो ये custard वाला दूध डाल देंगे और डालते ही इसे साथ के साथ चलाना शुरू कर लेना है। और इस तरह से इसे लगातार चलाते हुए अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पका लेंगे तब तक जब तक कि ये जो मिक्सचर है ना ये एकदम अच्छे से थिक और क्रीमी हो जाएगा और इसमें बबल्स आने शुरू हो जाएंगे। बस इसे लगातार चलाते ज़रूर रहिएगा। तो तकरीबन पाँच छः मिनट तक पकाया मैंने इसे और अब आप देख रहे हो कि इस मिक्सचर में कितने अच्छे से बबल्स बन रहे हैं और इसका जो टेक्सचर है ये एकदम क्रीमी और थिक हो गया है, कोटिंग कंसिस्टेंसी आ गई है इसमें। और जब आप इस तरह से इस पर गैप बनाकर देखोगे ना तो ये गैप भी इस तरह से मेंटेन रहेगा। तो हमें इसे इतना थिक करना है। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस custard मिक्सचर को ना पहले हम अच्छे से ठंडा होकर रूम टेम्परेचर के ऊपर आ जाने देंगे। तो थोड़ी देर में ये जो custard मिक्सचर है ये रूम टेम्परेचर पर आ गया है। आप देख रहे हो कि पहले से ये और भी थिक और क्रीमी हो गया ये। तो इस मिक्सचर को अब हम एक बोल में निकाल देंगे और इसे ऊपर से ढककर अब हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए या तब तक जब तक कि हम अपनी आगे की तैयारी करेंगे। और इसके बाद अब हम अपने इस आइसक्रीम केक के लिए ना सबसे पहले केक को तैयार करेंगे। और क्योंकि आज हम बना रहे हैं ये झटपट आइसक्रीम केक, तो इसके लिए मैंने आज रेडीमेड केक लिया है। इसमें आपको केक बनाने का झंझट नहीं है। और इसके लिए मैंने fruit cake यूज़ किया है। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बचपन से मैंने इसे बहुत खाया है एंड I am sure कि आपने भी बहुत खाया होगा इसे और अब भी खाते होगे। वैसे कब कब कहाँ कहाँ खाया मुझे बताइएगा इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। और ये इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट पैक्स में मिल जाएगा। मेरे पास ये छोटे छोटे से पैक्स मिले आज मुझे, तो मैं यही वाला केक यूज़ कर रही हूँ।
और ये एक पैक जो था ना, ये था 65 ग्राम का और ऐसे मैंने तीन पैकेट्स यूज़ किए हैं। आप किसी भी ब्रांड का Fruit Cake ले सकते हो। तो बस इस cake को ना पहले हमें हाथों से इस तरह से क्रश कर लेना है और इसका एकदम चूरा बना लेना है। तो चाहे तो हाथों से क्रश कर लो या फिर आप ग्राइंडर में डाल के इसे हल्का सा ग्राइंड भी कर सकते हो। अच्छा, इस तरह से ये रेडीमेड cake की बजाय आप चाहो तो घर पर अगर बना हुआ कोई होममेड cake है तो वो भी ले सकते हो इसके लिए, या फिर चाहो तो cake स्पेशली बना भी सकते हो। और उस cake को बनाने की जो मेजरमेंट्स का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ उसे चेक कर लीजिएगा। तो बस बातों ही बातों में हमारा ये cake भी तैयार हो गया है। अब हम इसे सेट करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये छः इंच का एक लूज़ बॉटम मोल्ड लिया है, यानी कि इसकी जो नीचे की प्लेट है ना ये अलग हो जाती है ताकि आइसक्रीम केक को हमें बाद में डीमोल्ड करना ईजी हो। अच्छा, अगर आपके पास ऐसा मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल मोल्ड या कंटेनर या कोई स्टील का डिब्बा ले लो और इसमें ना सबसे पहले कोई क्लिंग रैप या फिर कोई प्लास्टिक की पन्नी को ना इस तरह से अंदर से लेकर बाहर तक लगा लेना है हमें। तो इस तरह से ये लगा के इसमें सारी लेयर्स को सेट करेंगे और जब आइसक्रीम केक सेट हो जाएगा फिर हम इसी पन्नी से पकड़कर इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो अगर लूज़ बॉटम मोल्ड नहीं है तो आप नॉर्मल मोल्ड से भी बना सकते हो इसे। तो सबसे पहले हम अपने इस मोल्ड में इस cake को डाल देंगे। तो पूरा का पूरा पाउडर यानी कि ये जो चूरा सा हमने बनाया ना इसे डाल देना है और इसे हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे हाथों से, इसे इवन कर लेंगे एक लेयर में। और इसके बाद अब कोई भी फ्लैट सरफेस ले लेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर ये ग्लास की बैक साइड यूज़ की है। और इसके साथ ना अपने इस cake को अच्छे से हमें प्रेस कर लेना है ताकि cake जो है ये अच्छे से पैक हो जाए और इसकी एक इवन सी लेयर आ जाएगी। तो बस हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। इसके बाद आप इसे चाहो तो 10-15 मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रख दो, तब तक हम अपनी आगे की तैयारी कर लेंगे। तो सबसे पहले हम अपनी Cream को व्हिप करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये तीन चौथाई कप Cream ली है और मैंने ये non dairy whipping cream use की है। आप इसकी जगह इसमें चाहो तो अमूल फ्रेश Cream भी यूज़ कर सकते हो या फिर कोई भी और Cream ले सकते हो इसमें। तो इस Cream को व्हिप कर लेना है, चाहो तो इस तरह का हैंड विस्क होगा आपके पास वो यूज़ कर सकते हो, नहीं तो अगर इलेक्ट्रिक विस्क है तो उससे व्हिप कर लो, उससे जल्दी व्हिप हो जाएगा। तो इसे अब हम व्हिप कर लेंगे तब तक जब तक कि Cream एकदम फ्लफ़ी हो जाएगी और इसमें हल्की सी स्टिफ पीक्स बननी शुरू हो जाएंगी। तो Cream को मैंने व्हिप कर लिया है और अब आप देख रहे हो कि Cream में हल्की सी स्टिफ पीक्स भी बन रही हैं और ये फ्लफ़ी हो गई है। तो बस Cream तैयार है। और इसके बाद अब हमने ये जो custard का मिक्सचर फ्रीज़र में रखा था ना, इसे रखे हुए तकरीबन 10-12 मिनट हुए हैं और आप देख रहे हो कि मिक्सचर जो है ये पहले से और भी थिक हो गया है। तो बस ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। तो इस मिक्सचर को अब हम डाल देंगे अपनी इस Cream में। ऐसे अब हम एक बार फिर से व्हिप कर लेंगे तब तक जब तक कि ये जो custard मिक्सचर है ना ये Cream में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और इसका जो टेक्सचर है ना ये एकदम क्रीमी, लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा। तो बस मैंने इसे अच्छे से व्हिप कर लिया है। अच्छा, इस मिक्सचर में ना अब मैं तीन से चार drops lemon yellow food colour add कर रही हूँ इसे हल्का सा कलर देने के लिए। ये optional है, आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो। तो बस इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कि व्हिप कर लेंगे। तो बस इसे व्हिप करने के बाद अब हमारा ये आइसक्रीम का क्रीमी मिक्सचर बिल्कुल तैयार है और इसका टेक्सचर चेक कराती हूँ मैं आपको। तो आप देख रहे हो कि कितना एकदम लाइट और फ्लफ़ी है ये टेक्सचर में, बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है ये।
तो बस इस क्रीमी मिक्सचर को अब हम डाल देंगे अपने इस मोल्ड में। तो ये जो cake की लेयर हमने सेट की थी ना, इसके ऊपर हमें अपने ये आइसक्रीम का मिक्सचर डाल देना है और इसे थोड़ा सा टैप कर लेंगे, थोड़ा इस तरह से शेक करेंगे ताकि ये इवनली स्प्रेड हो जाए। और इसके बाद ना अब इसके ऊपर मैं थोड़े से बारीक कटे हुए Dry Fruits डाल रही हूँ, जिसमें मैंने बादाम और पिस्ता लिया है। Dry Fruits optional है, आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो या फिर इसकी जगह अपने मनपसंद कोई भी garnishing कर सकते हो। तो बस हमारा ये मोल्ड तैयार है। इस मोल्ड को ना अब हम किसी भी क्लिंग रैप यानी कि प्लास्टिक रैप से इस तरह से अच्छे से ढक देंगे ताकि आइसक्रीम जब सेट होगी ना तो इसमें कोई आइस क्रिस्टल्स ना बने। और इस तरह से इसे ढककर अब हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे सेट होने के लिए। कम से कम छः से आठ घंटे रखिएगा, या अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे सारी रात के लिए रखिए ताकि आइसक्रीम जो है ना ये अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इसे सारी रात के लिए रखा था फ्रीज़र में सेट होने के लिए। आइसक्रीम सेट हो गई है और हमारा ये आइसक्रीम केक तैयार हो गया है। तो अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले इस रैप को निकाल देंगे। और इसके बाद इस आइसक्रीम की साइड्स को लूज़ करने के लिए ना हम हाथों से ही इस तरह से इसके ऊपर हल्का हल्का सा रब करेंगे। इसकी आइसक्रीम की जो साइड्स है ना ये थोड़ी सी लूज़ हो जाएंगी। और इस तरह से रब करने के बाद अब हम कोई भी ग्लास या फिर कटोरी रख लेंगे इस मोल्ड के नीचे और नीचे से ना प्लेट को हल्का सा ऊपर की तरफ पुश करेंगे तो ये cake बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी टेक्सचर के साथ ये झटपट से बनने वाला आइसक्रीम केक। आप देख रहे हो कि कितना अच्छा लग रहा है ये, नीचे इसमें केक है और ऊपर से ये क्रीमी आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है ये। तो बस अब हम इसे स्लाइसेस में कट करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। अच्छा, इसे सर्व करने से पहले ना तीन चार मिनट के लिए एक बार रूम टेम्परेचर पर रखिएगा और फिर इसे सर्व करिएगा। तो आपने देखा कि कितना आसान था इसे बनाना। इसमें कोई एक्स्ट्रा केक बनाने का झंझट नहीं है, एकदम झटपट से बनकर तैयार हो जाता है ये। और इसका जो टेस्ट है ना वो मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आपने बचपन में कभी वो cassata icecream खाई होगी ना तो कुछ कुछ वैसा सा टेस्ट रहेगा इसका, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा आपको खाने में। तो फटाफट से ट्राई करो इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज का ये आइसक्रीम केक पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।